दोस्तो आज इस वीडियो में हम लोग गौवर्णर सिवेने और मोटो जीसेज़ प्ले के बीच एश्पेक्स वाज कमपरिजन करेंगे तो दोस्तो बिना समय गवाए चलि आज की वीडियो सुरू करते हैं दोस्तो शुरू आप करते हैं डिस्पले से तो दोस्तो दोनों ही स्मार्टफ़न में 5.7 इंच की HD OLED डिस्प्ले दी गई है जिसका रिजोलूसन 720p 1440 पिक्सल का दिये गया है जो की 18.9 के स्पेक्ट रैसियो के साथ आते हैं दोस्तो बात करे गई तो ऌनोर सेवेने में 13.2 exp का dual LEDож डिया गया है जो की LED फ्लेज के वहीं Moto G6 Play में 13.8 exp का single LED डिया गया है और ये भी LED फ्लेज के साथ आता है और दोस्तों बात करें front camera की तो दोनहीं smartphone में 8 megapixel का front camera दिये गया है जो कि front LED refresh के साथ आता है दोस्तों बात करें storage RAM की तो दोनहीं smartphone में 3GB RAM के साथ 32GB के storage दी गई है जिसे expand किया जा सकता है दोस्तों बात करें प्रसेसर की तो दोनहीं स्मार्टफोन में Snapdragon का 430 प्रसेसर दिया गया है जो की एक Octagon प्रसेसर है और ये 1.4 GHz पे प्लॉक्ड है दोस्तों ये दोनहीं स्मार्टफोन डूल स्मार्टफोन जो की फुर्जिबल्टी को सपोर्ट करते हैं और ये Android OS 8.1N के ओडियो और विद बॉक्स रन करते हैं दोस्तों बात करें बैटरी की तो Honor 7A में 3000 एमेज की बैटरी दी गई है वहीं Moto G6 Play में 4000 एमेज की बैटरी दी गई है जो की टर्बो पाउर चार्जिंग को सपोर्ट करती है और साथ में दोस्तों हम आपको बता दे की दोनहीं स्मार्टफोन में फिंगर पिंडर स्कैनर दिया गया है और अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि हम लोग कौन से स्मार्टफोन खरीदना चाहिए तो दोस्तो हम आपको बता दे कि ये दुन ही स्मार्टफोन के लगवग सारे स्पेसिफिकेशन्स सेम हैं लेकिन फिर भी दोस्तो अगर आपको डूल केमरा चाहिए तो आप और सेमेने को खड़िद सकते हैं और अगर आपको ज्यादा बैटरी चाहिए तो आप मोटो जी सिक्स प्ले को खड़िद सकते हैं अब ऐसे में दोस्तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा कि आप कौन से स्मार्टफोन खड़िदना पसंद करेंगे फिलाल के लिए इस वीडियो में दोस्तो हम उमिध अपके इटियो पसंद हाई होगा अगर अपके इटियो पसंद है तो इपड़िख लाइक किजीं इस वीडियो को और हमारे चैनल को प्लिज सब्क्राइब किजिए तब तक लिए धन्यवाद धस्तों मिलते हैं अगले वडियो में जेहिंद वन्यमात्रम